हेलो गाइस व्हाट्सअप नमस्ते। तो आज के इस वीडियो पे काफ़ी कमाल के एंड्रॉइड से एक न्यू अमेजिंग फैक्ट के बारे में डिस्कस करने वाले हैं। जैसे कि आपने इंट्रो या फिर थंबनेल में देख लिया होगा कि आज के इस वीडियो पे मैं क्या डिस्कस करने वाला हूँ। वेल गाइस, अगर आप एक एंड्रॉइड यूज़र हो तो आपको ये पता ही होगा कि आप नॉर्मली हॉटस्पॉट या फिर वाईफाई से किसी से भी किसी भी नेटवर्क से ऐड कर सकते हो। क्या आपको ये पता है आप Bluetooth से भी इंटरनेट एक्सेस कर सकते हो? जो आज के इस वीडियो में मैं आपको प्रॉपर तरीके से डिस्कस करके बताने वाला हूं कि आप Bluetooth से कैसे इंटरनेट एक्सेस कर सकते हो। यहाँ पर मेरे पास अलग अलग डिवाइस है, मैं अलग फ़ोन से अलग फ़ोन को इंटरनेट एक्सेस करने वाला हूँ, जो कि Bluetooth से इंटरनेट यूज़ करने वाला हूँ। आपने कहीं ना कहीं ये तो सुना होगा कि अगर आप हॉटस्पॉट ऑन करते हो, आगे वाला पर्सन अगर वाईफाई ऑन कर देता है तो आपका इजीली इंटरनेट चल जाता है। बट आज जो मैं tips and tricks बताने वाला हूँ वो जो काफ़ी एडवांस फीचर्स होने वाला है। गाइस, अगर आप Bluetooth से इंटरनेट एक्सेस करना चाहते हो, सिंपली आप Bluetooth से भी एक दूसरे से इंटरनेट एक्सेस यूज़ कर सकते हो। तो वेल गाइस, यहाँ पर आपको सबसे पहले यहाँ पर मैं आपको कुछ स्टेप्स बताने वाला हूँ जो आपको सेटिंग्स फॉलो करना है। बट इससे पहले गाइस, अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पे फर्स्ट टाइम विजिट हो चुके हो तो प्लीज़ गाइस इस वीडियो को लाइक करके चैनल को भी सब्सक्राइब कर दो, ताकि मेरी इसी तरह के लेटेस्ट फीचर्स न्यू अपडेट आप सबसे पहले देख सको। चलिए गाइस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वेल गाइस, यहाँ पर आप सबसे पहले अगर आप किसी भी फ़ोन से किसी भी फ़ोन को इंटरनेट यानी कि Bluetooth से कनेक्ट करना चाहते हो, लाइक यहाँ पर आपको कुछ सेटिंग्स फॉलो करना होगा, जो आज के इस वीडियो में मैं आपको स्टेप बाय स्टेप सेटिंग्स बताने वाला हूँ, जो आपको इजीली फीचर्स सेटिंग्स मिल जाएगा। गाइस, यहाँ पर मैं इस फोन से इस फोन को इंटरनेट कनेक्ट करने वाला हूँ, वो भी Bluetooth से। तो यहाँ पर आपको सबसे पहले Bluetooth ऑन करना है दोनों भी डिवाइस का। तो यहाँ पर हम दोनों भी डिवाइस का Bluetooth ऑन करते हैं। लाइक आपके सामने मैं स्टेप बाय स्टेप करने वाला हूँ। गाइस, यहाँ पर आप देख सकते हो, यहाँ पर मेरा वाईफाई बंद है, यहाँ पर मेरा हॉटस्पॉट भी बंद है, यहाँ पर आप देख सकते हो। देन इसका भी वाईफाई बंद है, देन इसका डाटा भी बंद है। ओनली वन इसका डाटा चालू रहेगा, इसका Bluetooth भी चालू रहेगा, देन मेरा Bluetooth भी चालू रहेगा। सकते हो दोनों का भी Bluetooth ऑन है। तो यहाँ पर आपको नेक्स्ट जो सेटिंग्स करना है, इस वाले फ़ोन को आपको यहाँ पर सेटिंग्स के ऊपर क्लिक करना है। सेटिंग के ऊपर आप जैसे क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपको एक new features फिर से देखने के लिए मिल जाएगा, पोर्टेबल हॉटस्पॉट। लाइक आपको इसके ऊपर क्लिक करके यहाँ पर आपको एक फिर से new features मिल जाएगा, एक न्यू सेटिंग्स Bluetooth टेदरिंग। यहाँ पर आपको इसके ऊपर क्लिक करके इसको एक्टिवेट यानी कि इसको ऑन करना है। नेक्स्ट आपको इस वाले Bluetooth के ऊपर टैप एंड होल्ड करना है। नेक्स्ट इस वाले डिवाइस का नेम इस डिवाइस में शो हो जाएगा। जैसे कि मैंने आपको बताया था कि पोको एस, तो यहाँ पर मैं पोको के ऊपर क्लिक करके यहाँ पर आप देख सकते हो इंटरनेट एक्सेस, इसके ऊपर मैं क्लिक करूँगा। इसके ऊपर मैं जैसे क्लिक करूँगा तो यहाँ पर आप देख सकते हो मेरा इंटरनेट एक्सेस यानी कि कनेक्ट हो चुका है Bluetooth से। अब मैं इस वाले डिवाइस में इंटरनेट एक्सेस कर सकता हूँ। मैं यहाँ पर आपको सबसे पहले नोटिफिकेशन पैनल ओपन करके दिखाने वाला हूँ। यहाँ पर मेरा वाईफाई भी बंद है, देन डाटा भी बंद है, ओनली वन ब्लूटूथ। यहाँ पर मैं आपको भी दिखा दूँ। देन इस वाले फ़ोन को भी मैं आपको क्लियर करके एकदम क्लेरिफाई कर देता हूँ। यहाँ पर आप देख सकते हो इसका वाईफाई भी बंद है, देन इसका हॉटस्पॉट भी बंद है, only one Bluetooth and Bluetooth. तो यहाँ पर मैं आपको सबसे पहले यूट्यूब ओपन करके दिखाने वाला वाला हूँ। तो गाइस यहाँ पर आप देख सकते हो मेरा यूट्यूब ओपन हो चुका है। तो सबसे पहले गाइस यहाँ पर मैं कोई भी एक गाइस यहाँ पर मैं कोई भी एक म्यूजिक सर्च करूंगा। सर्च करने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हो यहाँ पर सिंपली मेरा इंटरनेट काफ़ी फास्ट चल रहा है। तो गाइस यहाँ पर मैं इसके ऊपर क्लिक करूंगा तो गाइस यहाँ पर आप देख सकते हो मेरा इंटरनेट एक्सेस यानी कि ऑन हो चुका है। गाइस यहाँ पर आप देख सकते हो मेरा इंटरनेट यहाँ पर ब्लूटूथ से कनेक्ट हो चुका है without any wifi, without any hotspot, without any password के। सिंपली आप भी ट्राई करके मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताना।
तो गाइस
यहाँ पर आप जैसा कि देख सकते हो मेरा ब्लूटूथ से इंटरनेट एक्सेस यानी कि कनेक्ट हो चुका है। यहाँ पर मैं simply WhatsApp, Chrome, Instagram, Facebook कुछ भी एक्सेस यानी कि यूज़ कर सकता हूँ। सबसे पहले गाइस यहाँ पर मैं आपको क्रोम भी ओपन करके दिखाने वाला हूँ। ओके, तो गाइस मैं क्रोम के ऊपर क्लिक करके यहाँ पर मैं आपको क्रोम भी ओपन करके दिखाने वाला हूँ। सिंपल यहाँ पर आप देख सकते हो काफ़ी फास्ट से मेरा इंटरनेट एक्सेस हो रहा है। बट आप भी ये ट्रिक फॉलो करके आप अपने डिवाइस को ब्लूटूथ से इंटरनेट से कनेक्ट कर सकते हो। वेल गाइस आपको ये फीचर्स कैसा लगा मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताना। बट अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पे फर्स्ट टाइम विजिट हो चुके हो तो प्लीज़ गाइस इस वीडियो को लाइक करके चैनल को भी सब्सक्राइब कर दो ताकि मेरी इसी तरह के लेटेस्ट फीचर्स न्यू अपडेट आप सबसे पहले देख सको। चलिए गाइस नेक्स्ट वीडियो पे मिलते हैं न्यू वीडियो के साथ। तब तक have nice day, bye bye, take.